Good evening, good good morning everyone. जैसा कि हम लोग हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे थे उस चैप्टर का हम लोग का नाम था sales of partnership firm and conversion into companies. Question number four तक कल हम लोग कंप्लीट पढ़ चुके थे। आप लोग देख रहे हैं क्वेश्चन काफ़ी बड़ा बड़ा क्वेश्चन होता है और काफ़ी टाइमिंग ले, टाइम लेता है क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो चलो इस क्वेश्चन को हम क्वेश्चन नंबर पाँच समझा रहे हैं और आप इसको सॉल्व करके हमको ग्रुप में सेंड करेंगे आप लोग। तो क्वेश्चन नंबर पाँच पे ध्यान देंगे विशेष रूप से। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर पाँच को हम पूरा क्वेश्चन को पढ़ने के बाद कहीं पे हमको परचेज कंसिडरेशन नहीं निकला है। तो परचेज कंसिडरेशन निकालने का प्रोसीजर होता है, टोटल एसेट्स में से क्या करते हैं हम लोग, लाइबिलिटीज को माइनस करते हैं। तो टोटल एसेट्स में से लाइबिलिटीज को माइनस करने के बाद याद रखना टोटल एसेट्स जो लेते हैं मार्केट वैल्यू लेते हैं, लाइबिलिटीज को जो घटाते हैं तो जो निकलता है उसको क्या कहते हैं हम लोग, परचेज कंसिडरेशन कहते हैं। अब देखो क्वेश्चन में साफ-साफ लिख दिया गया है कैश और इन्वेस्टमेंट को छोड़कर बोला गया, साफ-साफ लिखा कैश एवं इन्वेस्टमेंट को छोड़कर लिया गया है और जितना भी एसेट्स कैश और इन्वेस्टमेंट को छोड़कर सबको दस परसेंट कम करके चुका लिया गया है, चुका मैंने चुकाने के लिए सहमत हुआ है। और अलग से फॉर्म का गुडविल कितना दिया, अनरिकॉर्डेड एसेट्स पाँच हज़ार रुपया दिया हुआ है। तो आसान तरीका है, सबसे पहले हम लोग हम लोग निकालें कैलकुलेशन ऑफ परचेज कंसिडरेशन। तो एसेट्स में क्या है, डेटर्स इसका दस परसेंट कम करके लेंगे, स्टॉक इसका भी दस परसेंट कम करके, प्लांट एंड मशीनरी इसका भी दस परसेंट कम करके लेंगे। ये तीनों एसेट्स को दस परसेंट हम लोग कम कर करके लेंगे, जोड़ देंगे टोटल एसेट्स को दस परसेंट तीनों का कम करके, कितना कितना चालीस है, सैंतीस है, पचासी है, सबका दस परसेंट कम कर। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, क्रेडिटर्स को लेस कर देंगे, पूरा का पूरा पचपन हज़ार रुपये लेस करेंगे। तो लेस करने के बाद मेरा परचेज कंसिडरेशन यहाँ पे निकल जाता है, बट यहाँ पे एक एडिशनल एसेट्स अलग से आया है गुडविल। जब उतना लेस करने के बाद सन्ड्री क्रेडिटर लेस करने के बाद क्या करेंगे हम लोग, ऐड कर देंगे गुडविल को, जो निकलेगा उसका नाम हो जाएगा परचेज कंसिडरेशन या फिर परचेजिंग प्राइस। यानी कि फर्म का वैल्यू इतना ही है, फर्म ट्रांसफ़र किया कंपनी में, उस कंपनी का नाम तो नहीं लिखा है, <clears throat> company का नाम नहीं लिखा है तो हम लोग परचेजिंग कंपनी ही कहेंगे सिर्फ, ठीक है। सिर्फ क्या लिखा है वो अपना फर्म को, फर्म को जो कंपनी में कन्वर्ट कर दिया है, तो हम लोग उसको सिर्फ परचेजिंग कंपनी लिखेंगे। ये तो हुआ मेरा परचेज कंसिडरेशन क्लियर हो गया। अब देखिए परचेज कंसिडरेशन क्लियर होने के बाद भी देखिए क्या उसका पैसे को क्या किया गया है, उस पैसे का आधा, देखिए यहाँ पे परचेज कंसिडरेशन के आधा को क्या किया है, शेयर में कन्वर्ट किया गया है और आधा को क्या किया है, देखिए साफ लिखा कैश में, है ना। भुक्त क्या किया गया, आधा को नगद में और आधा को शेयर में कन्वर्ट कर दिया गया। जितना मेरा परचेज कंसिडरेशन निकलेगा उसका आधा आधा बांट के हम लोग क्या करेंगे, जब चौथा एंट्री करेंगे तो bank account debit, share in purchasing company account debit to हो जाएगा परचेजिंग कंपनी अकाउंट। अब हम इस क्वेश्चन को बताते हैं बनाने का तरीका। तो सबसे पहला एंट्री हो जाएगा realisation account debit to assets. तो realisation account debit to assets में कौन एसेट, यही तीन एसेट्स, एक दो तीन, कैश को छोड़ के इन्वेस्टमेंट को छोड़ के। दूसरा एंट्री में क्या हो जाएगा आपका creditors account debit to realisation हो गया। उसके बाद तीसरा एंट्री में क्या कर देंगे हम लोग, परचेजिंग कंपनी का। परचेजिंग कंपनी जो निकलेगा तो टोटल दिखा देंगे। तो हम लोग तीसरा एंट्री क्या करेंगे, purchasing company account debit to realisation. Narration simple लिख सकते हैं आप लोग, being agreed purchase price at which business is taken over, या फिर कर लिख सकते हैं बीइंग परचेज कंसिडरेशन। ये हो गया। अब उसके बाद चौथा एंट्री में जाएंगे। अब इस परचेजिंग कंपनी के पैसे को शेयर में कन्वर्ट कर, शेयर में कन्वर्ट करने पे क्या होता है हम लोग का, share in purchasing company account debit to purchasing company account. But यहाँ पे शेयर में किया, आधा पैसा को शेयर में, आधा पैसा को कैश में किया, जो यहाँ साफ लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, bank account debit share in purchasing company account debit to हो जाएगा परचेजिंग कंपनी। तो परचेजिंग कंपनी में जितना परचेज कंसिडरेशन रहेगा पूरा जाएगा, दोनों को आधा आधा कर देंगे, बैंक में आधा और शेयर में आधा चला जाएगा। नरेशन हम सिंपल लिखना, share and cheque receive in satisfaction of purchase price. Simple, क्या शेयर एंड दोनों को दोनों में गया, शेयर एंड चेक कर देंगे वहाँ पे, share and cheque receive in satisfaction of purchase price. अब सबसे इंटरेस्टेड बात, कल हमें क्वेश्चन बताए थे आप लोग को, उस क्वेश्चन में एक चीज़ सिखाए थे, जिस लाइबिलिटीज़ का पेमेंट नहीं, जिसको छोड़ के बोला था, कल बिल्स पेबल को छोड़ के बोला था क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर जब हम लोग पढ़े थे चार, तो बिल्स पेबल को छोड़ के बोला था, क्या किया था हम लोग, बिल्स पेबल को पेमेंट किया था, पेमेंट करने पे क्या हो जाएगा, realisation account debit to cash हो गया था, क्योंकि इसको छोड़ दिया था। तो छोड़ा तो फॉर्म तो लेगा, बेच देगा, फॉर्म को चुकाना, फॉर्म को चुकाना पड़ेगा, फॉर्म को चुकाएगा तो रियलाइजेशन हो जाएगा। अब यहाँ पे किसको छोड़ने के लिए बोला, निवेश को छोड़ने के लिए बोला है। तो सबसे पहले निवेश का टॉपिक को देखिए, निवेश को जो छोड़ दिया, इन्वेस्टमेंट को छोड़ दिया, इन्वेस्टमेंट को फॉर्म बेचेगा, इन्वेस्टमेंट तो रोड पर थोड़ा छोड़ के आ जाएगा। इन्वेस्टमेंट को नहीं लिया फॉर कंपनी, कंपनी अपने अंदर बाकी एसेट्स को लिया दस परसेंट कम करके, लेकिन इन्वेस्टमेंट को नहीं लिया, तो इन्वेस्टमेंट को फॉर्म क्या करे, बेचेगा, तो पाँच परसेंट कम करके इन्वेस्टमेंट को बेचा गया। इन्वेस्टमेंट और शेयर दोनों है, लेकिन पहले पहले इन्वेस्टमेंट समझ लीजिए। तो जितना भी संपत्ति में कमी होगा वो सारा रियलाइजेशन अकाउंट में जाएगा। या, याद रखिए, रियलाइजेशन जितना भी संपत्ति का वैल्यू घट जाएगा, बाकी तो फॉर्म को आ गया पैसा, इन्वेस्टमेंट को बेचे, क्या एंट्री हो जाएगा, cash account debit to investment.
माल बेचे, cash account debit to sales account, तो उसी तरह से इन्वेस्टमेंट को बेचे तो cash account debit to sales. कितना में बेचे, कितना रुपया का, बीस हज़ार पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट, बीस हज़ार पाँच सौ में थोड़े ना बेचे, पाँच परसेंट कम कर दिए। तो पाँच परसेंट कम करके जो बेचे तो हो जाएगा bank account debit to investment. जितना कम हुआ, जितना पैसा कमी हुआ, लॉस हुआ, जितना रुपया का नुकसान पाँच परसेंट, उस वो पाँच परसेंट चला जाएगा रियलाइजेशन अकाउंट में, तो जर्नलाइज हो जाएगा उसका realisation account debit to investment account. तो अब सवाल ये उठती है कि जर्नलाइज में हम लोग क्या करें, जर्नलाइज जब करेंगे realisation account debit to investment, तो दो को एंट्री करना पड़ेगा यहाँ पे। पहला तो 95% का, इसका 95% का कर देंगे हम लोग cash account debit, bank account debit to investment. अब भी जितना पाँच परसेंट का अलग से करेंगे realisation account debit to investment, ये दोनों एंट्री को कंबाइन करके ही बना सकते हैं आप, bank account debit, realisation account debit to investment. तो बैंक में 95% और पाँच परसेंट चला जाएगा रियलाइजेशन में, और दोनों जोड़ के दिखा देंगे इन्वेस्टमेंट में। नरेशन सिंपल लिखना आपको, investment released and the loss transfer to realisation account, एकदम simple narration, investment released and the loss transfer to realisation account. आपका ये इन्वेस्टमेंट का क्लियर। अब देखो इन्वेस्टमेंट के बाद आते हैं हम लोग शेयर पे। देखिए यहाँ साफ लिखा हुआ है, फर्म ने अपने साफ लिखा निवेशता अंश, अब अंश में भी सेम दोनों का पाँच परसेंट। अब शेयर उसका कितना, शेयर को क्या करते हैं हम लोग पार्टनर्स में बांटते हैं, तो शेयर में भी क्या किया गया है कि उसका जो नाइन्टी मतलब कि पाँच परसेंट कम कर दिया, उसका भी रिलीज जो हुआ, शेयर को भी रिलीज कर दिया गया, बेच वसूल किया गया, उसमें फाइव परसेंट कम कर दिया गया। सेम एंट्री इसका भी कर देना, bank account debit realisation account debit to share in purchasing company, एक एंट्री बढ़ जाएगा। तो जितना शेयर में गया पैसा, पता है आपको परचेजिंग कंपनी है फिफ्टी परसेंट शेयर में जाएगा, यहाँ साफ लिखा हुआ है, नगद में फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट शेयर में। तो फिफ्टी परसेंट जो आपका शेयर में गया है उसका जितना भी जाए, निकालने के बाद ही मालूम चलेगा, परचेज कंसिडरेशन निकालिएगा तभी उसको मालूम चलेगा कि आपका शेयर में कितना गया फिफ्टी परसेंट। शेयर में जो फिफ्टी परसेंट जाएगा आपका, अब उस शेयर वाले पैसे के लिए एंट्री करेंगे आप लोग, तो एंट्री जब करेंगे हम छठा एंट्री या छठा एंट्री शायद होगा, तो वही इन्वेस्टमेंट की तरह ही होगा, bank account debit realisation account debit to हो जाएगा शेयर इन परचेजिंग कंपनी। क्योंकि यहाँ पे हुआ क्या कि 90 परसेंट जो शेयर था, 95 परसेंट चला गया, बेच दिया, 95 शेयर को बेचा है, वसूल हुआ, साफ साफ लिखा वसूल हुआ है, तो 95 परसेंट तो बेच दिया, पाँच परसेंट हो गया उसका, तो जितना शेयर निकलेगा उसका पाँच परसेंट चला जाएगा रियलाइजेशन में। सेम इन्वेस्टमेंट की तरह bank account debit realisation account debit to हो जाएगा share in purchasing company. Investment के लिए क्या हो जाएगा, bank account debit realisation account debit to investment account.
तो बैंक में चला जाएगा शेयर का भी 95% और 5% जो बचा बच जाएगा वो चला जाएगा रियलाइजेशन में। इसका भी सेम नरेशन लिखें, being share released and loss on realisation of share, simple. या फिर लॉस ऑन मतलब साफ इस तरह से भी लिख सकते हैं, share released and loss transfer to realisation account, एकदम सिंपल। ये एंट्री के बाद एक एंट्री हम लोग छोड़ दिए, एक एंट्री ये रिजर्व फंड का आप करेंगे। रिजर्व फंड का तो जानबे करते हैं आप लोग, ग्यारह क्लास बारह क्लास से पढ़ते आए। Reserve fund account debit to partners capital account हो जाएगा, रेशियो दिया हुआ रेशियो में बांट देंगे। <coughs> रेशियो कितना दिया हुआ आपके क्वेश्चन में, ratio ratio sorry capital ratio दिया हुआ यहाँ पे, कैपिटल रेशियो में बांट देना, ठीक है। तो कैपिटल रेशियो निकालें, कितना निकल जाएगा हम लोग का, सॉरी थ्री इस टू टू निकल, थ्री इस टू टू में इसको बांट देंगे। उसके बाद इतना करने के बाद हम आप रियलाइजेशन अकाउंट बनाएंगे। रियलाइजेशन का जो प्रॉफिट लॉस निकलेगा उस प्रॉफिट लॉस के लिए एक एंट्री कर लेंगे। फिर प्रॉफिट लॉस के बाद आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने, अब यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना आपको, एक ट्विस्ट है क्वेश्चन में। अब तो जितना क्वेश्चन पड़े उस शेयर का पैसा को हम लोग पार्टनर से बांटते हैं, जो भी शेयर का रहता है पार्टनर, लेकिन यहाँ पे शेयर बेच चुका है पाँच परसेंट कम करके, तो बेचने पे वो एंट्री बढ़ा आपका, एक एंट्री इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट का जैसा शेयर का जो एंट्री हुआ है उस शेयर को बेच दिया गया है। शेयर अगर नहीं बेचता तो, तो शेयर पार्टनर में बढ़ता। तो एंट्री जानवे करते हैं आप लोग, partners capital account debit share in purchasing company होता, यहाँ पे शेयर इन परचेजिंग कंपनी नहीं होगा। आप रियलाइजेशन अकाउंट बनाकर रियलाइजेशन का प्रॉफिट लॉस का एंट्री कर लेंगे। उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, पार्टनर्स पे फाइनल जो पेमेंट होगा उस पेमेंट का एक एंट्री कर लेंगे, लास्ट बैंक अकाउंट खोल लेंगे। तो अकाउंट में रियलाइजेशन अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल और बैंक अकाउंट खुलेगा। सबसे पहले आप परचेज कंसिडरेशन निकालिए, उसके बाद एंट्री कीजिए। एंट्री कर, सारा एंट्री एक एक लाइन समझा चुके हैं हम। सारा एंट्री करने के बाद आप क्या करेंगे, फिर पार्टनर्स कैपिटल, पार्टनर्स कैपिटल के बाद आप बैंक अकाउंट बनाएंगे। क्लियर? ये क्वेश्चन आप सॉल्व करके हमको अभी भेजिए।